Hello students, welcome back to my YouTube channel. आज हम देखेंगे Jay Shankar Prasad Ka Jeevan Parichaya, जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। I hope कि आपको जरूर पसंद आएगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहना। उससे पहले यदि हमारे चैनल पर नए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। Jay Shankar Prasad Ka Jeevan Parichaya. Jay Shankar Prasad का जन्म काशी के संपन्न वैश्य परिवार में सन 1890 ईस्वी में हुआ था। जो जयशंकर प्रसाद हैं कौन है? हिंदी के युग प्रवर्तक के रूप में भी जाने जाते हैं। उनका जन्म कब और कहाँ हुआ था? काशी के संपन्न वैश्य परिवार में और सन 1890 ईस्वी में। आगे देखेंगे, इनके पिता का नाम देवी प्रसाद तथा माता का नाम मुन्नी देवी था। जो इनके पिता थे वो कौन थे? देवी प्रसाद, और माता कौन थी? मुन्नी देवी। आगे देखेंगे, इनके बचपन में ही इनके पिता तथा बड़े भाई का देहावसान हो गया था। बचपन में ही पिता और बड़े भाई गुजर गए थे, इसलिए इनका बचपन बहुत कठिनाइयों में व्यतीत हुआ। बचपन में ही पिता और बड़े भाई के गुजरने के कारण इनका बचपन कठिनाइयों में व्यतीत हुआ। इन्होंने विद्यालय शिक्षा को छोड़कर घर पर ही अंग्रेजी, हिंदी, बांग्ला तथा संस्कृत का ज्ञान अर्जन किया। पिता और बड़े भाई के गुजर जाने के बाद इन्होंने विद्यालयी शिक्षा छोड़ दी और घर पर ही रहकर अंग्रेजी, हिंदी, बांग्ला तथा संस्कृत का ज्ञान अर्जन किया या ज्ञान प्राप्त किया। अत्यधिक श्रम तथा जीवन के अंतिम दिनों में राजयक्ष्मा से पीड़ित होने के कारण सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में इनका निधन हो गया। अत्यधिक श्रम यानी कि अधिक काम करने के कारण तथा जीवन के अंतिम दिनों में राजयक्ष्मा से पीड़ित होने के कारण। राजयक्ष्मा क्या है? क्षय रोग, जिसे बोलते हैं टीबी। टीबी होने के कारण सन उन्नीस सौ सैंतीस में इनका निधन हो गया। अत्यधिक काम करने के कारण और अंतिम दिनों में टीबी रोग होने के कारण सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में इनका निधन हो गया। नेक्स्ट देखेंगे कृतियां। प्रसाद जी ने सड़सठ रचनाएं प्रस्तुत की, जिनमें से कुछ प्रमुख रचनाएं निम्न प्रकार हैं। प्रसाद जी की प्रमुख रचनाएं पढ़ेंगे। Number one Kamayani, number two Aansu, number three Chitradhar, number four Lehar, number five Jharna, number six Aansu, ये डबल बार हो गया, आप एक बार लिख लेना। Number seven Kankal, number eight Titli, number nine Chandragupta, number ten Skandagupta, number eleven Akashdeep. Akashdeep एक कहानी संग्रह है। चंद्रगुप्त और स्कंदगुप्त ये नाटक हैं और कंकाल और तितली क्या हैं इनके प्रसिद्ध उपन्यास। आगे देखेंगे भाषा शैली। जयशंकर प्रसाद जी ने अपने साहित्य में कैसी भाषा शैली का प्रयोग किया वो देखेंगे। भाषा कैसी है? संस्कृतनिष्ठ खड़ी बोली, और शैली कैसी है? प्रबंध काव्य एवं मुक्तक। इस तरह से जीवन परिचय कंप्लीट होता है। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you so much.